बहुत सारे लोगों के डाउट्स होते हैं कि भाई ये हक और हलाल का काम है कि नहीं है जो मैं प्रमोट कर रहा हूँ, राइट। बहुत सारे लोगों के ये सवाल होते हैं कि इसमें काम क्या करना होगा, और बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं कि हमें अंग्रेज़ी नहीं आती है, हमें पढ़े लिखे नहीं है हम। तो पहली बात तो मैं खुद के बारे में बताना चाहता हूँ कि मुझे भी अंग्रेज़ी नहीं आती थी, ठीक है। फिर उसके बाद बारहवीं पास है तुम्हारा भाई, ट्वेल्थ पास, समझ रहे हो। I am not a graduated person. अंग्रेज़ी मेरी बहुत ही ख़राब थी, परिस्थिति घर में ख़राब थी, उसकी वजह से अंग्रेज़ी भी ख़राब थी और पढ़ाई भी नहीं थी मेरे पास, पर सीखा हूँ, सीख के काम कर रहा हूँ। तो ये सीखने वाला काम है, education मैटर, समझ रहे हो इसका मतलब।
हम्म।
education को हिंदी में क्या बोलते हैं भाई, अभी हिंदी भी भूल गया।
ज्ञान।
ज्ञान, ज्ञान ज़िंदगी में ज़रूरी है, इल्म, इल्म होना ज़रूरी है। अगर आपको इल्म नहीं है तो आप कहाँ जाओगे भाई साहब, समझ रहे हो। इल्म होना इम्पॉर्टेंट है। अगर आपको इल्म चाहिए ऑनलाइन दुनिया का, घर पे बैठ के पजामे में काम करना चाहते हो मेरे जैसे, अभी देखो मैं ऊपर मस्त शर्ट पहना है पर नीचे तो मैंने शॉर्ट्स पहना है।
हम्म।
मैं ऐसे ही करता हूँ, ऊपर शर्ट पहनता हूँ, कोट पैंट पहनता हूँ मीटिंग के लिए, ये लोग हंस रहे होते हैं और शुक्र है मेरी कोई फ़ोटो वीटो डाल के वायरल नहीं करते, वो बात अलग है। बट ये सच बात है, ये थोड़ा लेज़ी हो जाता है बंदा इससे, बट घर पे बैठा रहता है, सेफ रहता है अपना घर में आराम से परिवार वालों के साथ एंजॉय करने का।
हाँ। हम्म। हम्म।
बाहर क्या रखा है, मेरा कोई दोस्त भी नहीं है, यही है मेरे दोनों बस, भाई बहन और मम्मा डैडी और हमारा ब्रॉक, that's it, और कोई नहीं है, समझ रहे हो। एंड uh, अगर आप करना चाहते हो ऑनलाइन अर्निंग के बारे में जानकारी लेना चाहते हो तो मैसेज करिएगा व्हाट्सएप पे, और उसके साथ साथ इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करिएगा, देखिए वहाँ पे जाके इंस्टाग्राम कैसा है, ठीक है जी।
बिल्कुल।
तो मिलते हैं।
So guys,
Quran class 62 ये है पार्ट थ्री एंड uh, बहुत बेहतरीन वीडियो था कल वाला, इसमें यतीमों के माल के बारे में बता रहे थे एंड अभी आगे चार शादियों के बारे में भी बताएंगे और बताया भी था कल थोड़ा सा, अभी आगे और बताएंगे। तो let's start this video.
निसा की ही आयत नंबर 129 में बेनिफिट ऑफ डाउट दे दिया है। वलन तस्ततीउ अन तादिलू बैनन निसाई वलौ हरस्तुम, तुम कितनी भी कोशिश कर लो हरगिज अपनी बीवियों में इंसाफ नहीं कर सकोगे। ये तो अल्लाह ने खुद ही मान लिया। तो इसका मतलब है अल्लाह ताला हमें छूट दे रहा है। फला तमीलू, बस एक चीज का ख्याल रखो, फला तमीलू कुल्लल मैली फ़तज़रूहा कल मुअल्लका, ऐसा ना करना कि किसी एक की तरफ ही बहुत झुक जाओ और दूसरी जो है वो सस्पेंडेड पोजीशन में लटकी रहे, ना वो शौहर वाली है और ना बगैर शौहर वाली है, एक ही के पास रहते हो, दूसरी को साल हज़ार पूछते ही नहीं हो, ऐसे ना हो। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये हमें पता है कि उस तरह का इंसाफ नहीं हो सकता दिली मोहब्बत का, लेकिन जो दुनियावी तौर पे जितनी फैसिलिटीज़ हैं उसमें आपने इंसाफ करना है। औ मा मलकत ऐमानुकुम, या फिर तुम्हारे हाथ का माल जो कनीज़ें हैं। अब ये ऑब्सलीट हो चुका हुआ है सिलसिला, उस ज़माने में थी कि जंगों में जो औरतें गैर मुस्लिम मर्दों की मुसलमानों के हाथ लगती थी और उन गैर मुस्लिम मर्दों की औरतें जो औरतें जंग करने के लिए मैदान जंग में आई होती थी। ये नहीं है कि कोई मुल्क फतह किया तो उनकी सारी औरतें मुसलमान लौंडियां बना लेते थे, नहीं, सिर्फ वो औरतें जो जंग लड़ने के लिए आई होती थी उनको लौंडियां बनाया जाता था। बाकी जो अपने इलाकों में थे जंग नहीं लड़ते थे, आम अवामुन्नास उन पे नहीं होता था ऐसा सिलसिला। तो अब उनका दो ही हाल थे, एक तो यह कि उनको वापस भेज दिया जाए काफरों के पास, वहां जाएंगी तो वो फिर दुश्मनी उतारने के लिए आ जाएंगी, और दूसरा यह कि वो मुसलमान मर्दों को डिपेंडिंग अपॉन जिसकी जितनी परफॉर्मेंस है जिहाद और किताल में, वो अमीरुल मोमिनीन उनको तकसीम करें। खैर अब ये सिलसिला एब्सोल्यूट हो चुका है, इस्लाम ने इतना प्रमोट किया ग़ुलामों को आज़ाद करने के फ़ज़ाइल और लौंडियों को आज़ाद करने के और ख़ुद निकाह करने के। ख़ुद जो सैयदा सफ़िया थी यहूदिया थी, और ये भी लौंडी बन के नबी अलैहिस्सलाम के पास आई थी, सही बुखारी में आता है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने इनको आज़ाद करके इनसे निकाह किया और आज़ाद करने की जो कीमत थी वो उनका हक महर करार पाया और उम्मुल मोमिनीन बन गई। तो नबी अलैहिस्सलाम ने अपने अमल से ये इस चीज़ की तरवीज की है। तो आज यानी ये ऑब्सलीट हो चुका हुआ है। ये मतलब वो बाज़ लोग समझते हैं कि ये जो घरों में काम करने वाली हैं या आप जाके कि इलाका गैर से औरत ख़रीद के ले आए तो वो लौंडी बन जाएगी, इस तरह नहीं होता। वो लौंडियाँ नहीं होंगी। अगर कोई इस तरीके से औरत लेके आता है तो निकाह ही करना होगा, लौंडियों वाला मामला उनके साथ नहीं होगा। ज़ालिका अदना अल्ला ताऊलू, ये ज़्यादा करीब इसके है कि तुम एक ही तरफ झुक ना जाओ। ये ना वही वाली बात कि भाई एक तरफ झुक जाने से बेहतर यह है तुम दो तीन या चार शादियां करने की बजाय एक ही बीवी करो ताकि ये खतरा टल जाए। और मैं तो पर्सनली कहता हूं कि जो लोग फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं उन्हें एक से ज़्यादा शादियां करनी चाहिए, अगर उनकी एक निभ जाए। ये ना हो कि दूसरी करें तो पहली भी ख़त्म हो जाए फिर एक ही रह जाएगी, तो बेहतर है फिर एक ही रखें। जिस तरह हमारे माशरे में आपको पता है इसी तरह सूरत हाल है। लेकिन जो लोग अब ज़ाहिर है कि किसी बड़ी काज के लिए काम करने वाले लोग हैं, उनके लिए तो ये पॉसिबल नहीं है कि वो नए नए बखेड़े खोल के बैठ जाएं और फिर उनको मिसालें देना नबी इस्लाम की ज़्यादा अजवाज की, तो वो अरब के कल्चर में वो चीज़ें हज़म हो जाती थी। हमारे इस कल्चर के अंदर तो एक बंदा जो दीनदार आदमी है, दीन का काम करने वाला है, वो अगर दो या तीन करके बैठ जाए तो वो तो पेट से आप ही घर पड़ा रहेगा, उसने काम खाक करना है। तो ये हर बंदे ने अपने हालात व वाक़यात खुद देखने हैं उसके एतबार से। बाकी हम उस एक्सट्रीम पे नहीं है जो ये समझते हैं कि ये जुल्म है कि एक से ज़्यादा बीवियाँ की जाएँ, तो ये तो अल्लाह ताला ने ऑनर दिया औरत को। और दुनिया की स्टैटिस्टिक्स हमें यही बताती है कि औरतों की तादाद दुनिया में ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू मर्दों के।
ज़्यादा
उसमें कई एक साइंटिफिक रीज़न भी है और कई एक सोशल इश्यूज़ की वजह से ऐसा हो जाता है। साइंटिफिक रीज़न ये है कि जो अमूमन दुनिया में मर्द औरत बराबर तादाद में पैदा होते हैं, लेकिन जो बेबी गर्ल होती है ना, जरासीम के अगेंस्ट उसकी रेजिस्टेंस ज़्यादा होती है as compare to baby boy के, वो सर्वाइव ज़्यादा करती है। और मुझे तो यही हिकमत नज़र आती है जो सही बुखारी में है और तिरमिज़ी में डिटेल के साथ है कि जो अकीका आपने लड़के की तरफ से दो करने हैं और लड़की की तरफ से एक, और उसमें अल्फाज हैं बच्चे की जान गिरवी होती है इसके बस। लड़के की तरफ से दो इसलिए हो रहे हैं कि उसमें बीमारी के ज़्यादा चांस हैं आने के, लड़की की तरफ से एक है। फिर जंगों के अंदर, एक्सीडेंट्स के अंदर, पब्लिक गैदरिंग्स के अंदर औरतें तो बहुत थोड़ी मरती हैं, वो तो मर्द ही बाहर निकलते हैं वो मरते हैं।
हम्म।
इसी वजह से आप देखें दुनिया में अक्सर ममालिक के अंदर औरतों की तादाद मर्दों से ज़्यादा है। पाकिस्तान में भी औरतों की तादाद ज़्यादा हो चुकी हुई है। सिर्फ एक मुल्क है इंडिया, और वो इसलिए कि आज से मैं आपको 20 साल पहले के फिगर बता रहा हूँ कि रोज़ाना 3000 बच्चियां वो प्रेगनेंसी में ज़ाया कर देते थे, आइडेंटिफाई होने के बाद कि ये बेबी गर्ल है। 3000, जाहिर है जी, ज़ाहिर एक अरब के करीब तो आबादी उस वक्त भी थी, अब तो खुद बढ़ चुकी है उनकी, तो 3000 तो उसमें कुछ भी नहीं है। और ये बीबीसी की रिपोर्ट है कि वहाँ ऐसा होता था, इस वजह से वहाँ पे मर्दों की तादाद ज़्यादा है। अदरवाइज़ अगर आप मुख्तलिफ मुल्कों के स्टैटिस्टिक्स में, तो पुराने स्टैटिस्टिक्स हैं, ये अहमद दीदात साहब ने अपने लेक्चर में बयान किए थे, और वो भी आलमोस्ट समझ लें आज से 20 साल पहले के फिगर्स हैं, अब तो इससे ज़्यादा होंगे, कि अमेरिका में 7.8 मिलियन यानी 78 लाख औरतें ज़्यादा हैं एज़ कंपेयर टू मर्दों के। इंग्लैंड में 40 लाख, जर्मनी में 50 लाख, रशिया में 90 लाख, आलमोस्ट एक करोड़ औरतें ज़्यादा हैं एज़ कंपेयर टू मर्दों के। तो अब ये दो ऑप्शन है, या तो ये औरतें जो हैं वो बुराई करें, या फिर ये किसी ऐसे मर्द के साथ शादी करें जिसकी ऑलरेडी को बीवी हो। वैसे तो अब वहां पे ख़ानदानी निज़ाम टूट चुका है तो एक वाला भी मामला नहीं रहा, लेकिन मैं लॉजिकली बात करूं कि इस्लाम चूँकि ख़ानदानी ज़िंदगी में बिलीव रखता है सोशल वैल्यूज़ के अंदर, तो इसलिए ये ऑप्शन छोड़ा है। अच्छा, ये बात है Quran में हुक्म है चार शादियां करो। सर Quran में ये हुक्म नहीं चार शादियां करो, Quran में हुक्म यह है कि एक शादी करो, चार की इजाज़त दी गई है। उस मुआशरे में जहां सौ सौ लोगों ने औरतें रखी होती थी, उनको कम करके चार पे लेके आए। हुक्म एक का है, चार की इजाजत है, चार करने का हुक्म नहीं है गिनती चार की पूरी करनी है। बल्कि अगले दिन हमारी अकेडमी में एक फोन आया, वो कहने लगे कि जी एक इस्लामी बहन थी, उनकी तलाक हो गई, उसके बाद उन्होंने दूसरी जगह शादी की तो वो शौहर फौत हो गया, फिर तीसरी जगह की तो वो फौत हो गया, चौथी जगह की तो वो फौत हो गया, तो वो अब उसकी पांचवी शादी नहीं करवा रहे, वो कह रहे हैं चार से ज़्यादा शादियों की इजाज़त नहीं है, वो चार कर चुकी है। ये लोगों का आप देख लें ज़हनी लेवल क्या है।
साहब क्या डेंजर है भाई, सारे ही फौत हो गए
तो औरत तो एक ही शादी करेगी, चार की उसको कहां से इजाजत है, एक वक्त में एक करेगी।
भाई,
और सहाबा कराम में ये ऐसे वैसे कोई ऐब नहीं समझा जाता था इस तरह का।
ऐसे कैसे फौत हो गया भाई?
आप देख लें, अस्मा बिनते उमैस हजरत जाफर तैयार की बीवी थी, जो गज़वा मोता में शहीद हुए। जब वो शहीद हुए तो उनकी उस बेवा के साथ हजरत अबू बकर सिद्दीक ने शादी कर ली। उससे मोहम्मद बिन अबी बकर पैदा हुए, जिस साल हुजूर ने हज किया था। फिर चार साल के बाद हजरत अबू बकर फौत हो गए, तो हजरत अली ने उनसे शादी कर ली अस्मा बिनते उमैस के साथ। इसीलिए मोहम्मद बिन अबी बकर की सारी परवरिश मौला अली ने की है और वो उनके बच्चों की मानिंद थे। तो ये कोई ऐब नहीं समझा जाता था इस चीज को। हाँ, एक चीज को बैन किया गया कि नबी की बीवी के साथ कोई शादी नहीं कर सकता। वो सूरतुल अहज़ाब में है कि अल्लाह के नज़दीक ये बहुत बड़ा गुनाह है कि तुम नबी के मरने के बाद उनकी किसी बेवा के साथ शादी करो। और उससे पहले बल्कि फरमा दिया अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनीन की जानों पर उनकी जान से बढ़कर हक रखते हैं और उनकी बीवियां उम्मत की माएँ हैं। अब चूंकि वो माँ का स्टेटस है, लिहाजा अब उनके साथ शादी नहीं हो सकती। तो वो अल्लाह ने उनको एक प्रोटोकॉल दिया और दुनिया और आखिरत में वो नबी इस्लाम की ही बीवी हैं। ये प्रोटोकॉल सिर्फ नबी का है। ये जो कहते हैं ना जी वो शहीद जिंदा है तो शहीद से मांग सकते हैं, तो हम अगली बात करते हैं तो शहीद की बेवा फिर शादी क्यों कर लेती है अगर शहीद जिंदा है तो?
जाफ़र तैयार शहीद हुए थे ना, सही बुखारी में आता है कि उनके दो ये बाजू कट के थे, अल्लाह ने जन्नत में उनको दो पर दिए जिसमें वो उड़ते हैं, ठीक है ना। तो हज़रत जाफ़र तैयार जो मौला अली के भाई थे, वो शहादत के बाद भी जिंदा थे ना, उनकी शहादत तो कन्फर्म है ना, तो उनकी बेवा ने शादी को कर ली थी हज़रत अबू बकर के साथ, ठीक है। तो ये अहमी कहानियां बनाई हुई हैं। दुनिया और आखिरत के जो अहकामात हैं वो बिल्कुल डिफरेंट है। ये नबी का प्रोटोकॉल है, और वो भी इस वजह से नहीं कि नबी आज भी जो है वो दुनिया की ज़िंदगी से जिंदा है, नहीं, वो आखिरत की ज़िंदगी के साथ है। लेकिन उनकी इज्जत ये है कि चूंकि उनकी नबी उम्मत का बाप होता है रूहानी तौर पे, उनकी बीवियों को उम्मत की माएँ करार दिया गया। लेकिन ये याद रखिएगा वो माँ ऐसी है कि उससे पर्दा है, वैसे माँ से तो कोई पर्दा नहीं है। Quran में आया कि नबी की बीवियों से जो बात करनी है वो पर्दे में करनी है, कोई चीज मांगनी है, और अपनी जुबान भी है नबी की बीवियों ऐसी इस्तेमाल नहीं करनी कि किसी के दिल में रोग हो तो वो कोई बुराई का इरादा करे। सूरतुल अहज़ाब में आता है। अम्मा आयशा से भी अगर असहाब रसूल को मसला पूछने जाते थे या ताबईन, तो वो पर्दे में जवाब देती थी। वो ऑनरी रिश्ता है मां का, लेकिन बाकी सारे गैर महरम औरतों वाले अहकाम हैं उनके साथ, पर्दा उन्होंने करना है, तो वो एक प्रोटोकॉल है। बाकी तो जाहिर है कि फिर अल्लाह ताला ने ये वाला जो महरम रिश्तों वाला इशू है, ये बहुत क्रिटिकल इसके ऊपर जो है वो हुक्म फरमाए हुए हैं पर्दे के एतबार से। निकाह जो है वो सुन्नत है, वो ज़रूर करें, लेकिन उतने ही निकाह करें जितने आप संभाल सकते हैं, वरना जो है ना वो अपने लिए उल्टा ये ना हो कि मुसीबत खड़ी कर दें। यहाँ तो जो बंदा कुछ कर नहीं रहा होता कहते था ब्याह कर दो,
दस।
ताकि पूरे दो खानदान कुछ करना शुरू कर दें, यानी आप लड़ना शुरू कर दें, सारे वेले जड़ा मौका मिल जाए अपना काम करने का।
दस।
वो कहते हैं ये गरीब आदमी आया तो नबी इस्लाम ने फरमाया शादी करो, वो और गरीब हो गया, फिर दूसरी कराई, फिर तीसरी कराई, चौथी, अमीर हो गया। इस तरह कोई अमीर होता है? सर बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, ए नौजवानों के गिरोह जिसमें इस्तिताअत है ना वो ही निकाह करे। निकाह करना तुम्हारी इफ़्फ़त और इस्मत की हिफाजत और निगाहों को नीचे रखने का ज़रिया है, और अगर तुम निकाह की इस्तिताअत ना रखो तो रोज़े रख के अपनी शहवत को ठंडा करो। ये हदीस बुखारी में भी है, मुस्लिम में भी। तो वहां हुजूर कह सकते थे ना कि इस्तिताअत नहीं है तो जल्दी से शादी कर लो ताकि अमीर हो जाओ, इस्तिताअत साहब इस्तिताअत बन जाओ। नहीं, और यहां इस्तिताअत से मुराद फाइनेंशियल इस्तिताअत है। बाकी अगर सेक्सुअल इस्तिताअत का हो तो वो तो ऑलरेडी उसमें मौजूद है, तभी तो कहा जा रहा है कि रोजे रखो, वरना तो उसकी निकाह ही नहीं होगा। तो इस्तिताअत हो तो निकाह करो, और अगर इस्तिताअत नहीं तो रोजे के जरिए अपनी शहवत को एड्रेस करो।
फिर बुखारी मुस्लिम में वो हदीस है जो तीन असहाब।
सो गाइस ये था हमारा reaction on Quran class 62। चार शादियों के बारे में बहुत बेहतरीन तरीके से उन्होंने समझाया, अच्छे से बताया। एंड हमने बहुत बार सुना भी है, सूरतुल बकरा में भी बताया था उन्होंने कि चार शादियों की आ, के बारे में कि क्या होती है, क्यों करनी चाहिए और किसको करनी चाहिए और कैसे क्या सारी चीज़ें अच्छे से उन्होंने समझाई थी और अभी भी समझा रहे हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छे से समझा होगा एंड अभी नेक्स्ट वीडियो में हमें और भी चीज़ें पता चलेंगी। Guys thank you so much, bye bye, take care, see.